कि आप कुरुशी पर बिराजेंगे कुरुशी कुरुशी आप मोहन भागवत जी है राष्ट्री स्वयम से होके अभी संग प्रमुख है माराजी इधर इधर पर एक आशन भी इस पर बिछाद रहें आशन चरह पर इसाहर इधर इन आशन भागव त रहें है और राष्ट्री सिर्टित मत रहें आशन हरें आशन भी इनन भागवत मत बाद रहें इन भी इस पर नहीं हूँ दे प्रिटित कि आपके अशन भ चनद में जाएं और किसी को कुरुशी के आउर सकता हो तो मंगा लिए अगर जमीन में बैटने बैट जाए जिए महाराच जी बस दर्शन करने थे आपकी बात वीडियो पर सुनी तो लगा एक बार देख लेना चाहिए गुद सकनी में सभसनावों के इसे आपने लोगों का 1950 जिन्ता गई निवा गछी इसे लोग कम देखनेS को अपने लोगों का जन्म जो भगवान ने दिया है न किено कि शिर्थ के लिए रे या ब्यूहार की शेहा और आध्यात्मी की शेवा ये दोनों शेवाएं अतियनिवारे हैं केवल ब्यवार की शेवा ही होती रहे हम अपने भारत वाश्यों को अगर हम परम सुखी करना चाहते हैं तो केवल वस्तु और ब्यवस्ता से नहीं कर सकते उनका बौधिक इस्तर सुधरना चाहिए आज हमारे समाज का बौधिक इस तर गिरता चला जा रहा है बहुत चिंता का विशा है हम सुविधाएं दे देंगे हम विवित प्रकार की भोग शामाग्रियां दे देंगे लेकिन उनके हरदय की जो मलिंता है जो हिंशात्मक बृत्ती है जो अपवित्र बुद्धी है ये जब तक ठीक नहीं होगी तब नहीं नहीं है इसी से हमारे राष्ट की रक्षा करने वाले प्रगट होते है जो विद्यार्थी जन है उन्हेंदे को आधुनिक्ता का सुरूप लेती जाए और व्यविशार प्रवत्ति व्यशन प्रवत्ति हिंसा प्रवत्ति यह नई पीड़ी में देखकर बहुत असंतो श्रदय में होता है इसलिए कितनी भी सरीर में पिरा हो हम प्रयास करते हैं जितने से जितने सामने हमारे भगवत सुरू संसया तुम मेरे में ही निवास करेगा अर्थात भगवदानन में अविनासी जीव कभी भोग विलास में त्रप्त हो ही नहीं सकता हम अगर अपने राष्ट की विसेश सेवा तो हमारे धर्म का परिचे जैसे आप लोग आप जन करते हैं धर्म का हमारा क्या शुरूप है हम में जितना राम जी प्री हैं कृष्ण जी प्री हैं उतने भारत देश हमारे ले प्री है जैसे राम भक्त कृष्ण भक्त वैसे हमारे भारत देश का हर जन जन हमारा आदर्णी और पूजनी पर अब जो मानसिक्ताएं बन रही हैं वो हमारे धर्म और हमारे देश के लिए लाबदायक नहीं होग व्यशन का इतना बढ़ता सुरूप व्यविचार का इतना बढ़ता सुरूप हिंसा का इतना बढ़ता सुरूप ये बहुत ही विपत्ती जनक है अगर ये बढ़ता रहा तो हम बिविद प्रकार के शुक्ष विधाय देने पर भी अपने देश्वासिय को शुक ही नहीं कर पाएंगे क्योंकि शुक का स्वरूप विचार से होता है शुक और दुख की इस्थिती सत्य नहीं है आगमा पाइनों अनित्यास लेकिन हमारा विचार और विचार हमारा गंदा हो रहा है बस हमारा उद्देश यही है कि हमारे देश्वासियों का विचार शुद्ध होना चाहिए अगर विचार शुद्ध है तो राष्ट प्रियता जन सेवा समाज सेवा ये सब स्वभाविक होने लगेगा और विचार शुद्ध है तो शुविधाएं बहुत हैं उनका दुर्पयोग हो रहा है तो बस आप सबसे बड़े-बड़े जो देश्टा जन है जो बड़े-बड़े धर्म की रक्षा के लिए भगवान ने जिनको भेजा है उन सबसे यही प्रार्थना है कि सब विवस्था करते हुए हमारे देश्वासियों की बुद्धी अध्यात्म को समझे बिना अध्यात्म को समझे दुख शुख की समानता बिना किये परम लोकिक भोगों को भोगने से हमारा राष्ट्र शुखी हो जाएगा या हम सुखी हो जाएंगे नहीं लोकिक भोगों को पूजन संबाकरी बना करके और शाध्य सच्चिदानंद प्रभू को रखा जाए तो आनन्द की उमगन हो जाएगी बहुत सुंदर मानो जीवन का सु के लिए और उस सुख को तो हम भूले हुए एकदम बहते हुए सब इस पर सुरूप रसगंद के प्रवाह में चले जा रहे हैं और इसी को सोभागे समझ रहे हैं कि हमें सुख प्राप्थ हो रहा है नहीं हम सबसे प्रार्थना करते हैं कि आप अपने धार्म को शमझ यह आप अपने स्वा को जहां-जहां इस्थापित करते चले रहे हैं आप उसे गंदा करते चले जा रहे हैं मदिरा में हिंशा में दिवुट कीड़ा में बेविचार में इसे दोश्ट नहीं समझा जा रहा आज और हमारे सास्त्र हमारा धर्म इसको निश्यइत करता है कलिवग की स्थिति बताई गई है छोटे छोटे बच्चे विशन करने में लग गए आज स्कूली विद्यारती जिनको ब्रह्मचर से पुष्ट होना चाहिए वो ब्रह्मचर नश्ट कर रहे हैं यह बड़ा चिंता का विश्ट है हमारे देश के लिए जो जवान चाहिए हमारे देश के लिए जो भक्ति चाहिए उसमें बुद्धी और सरीर बल दोनों होना चाहिए सरीर बल छीर्ण हो रहा है क्योंकि विवचार प्रवत्ती में बहुत कमजोर अवस्था में जैसे गेवों की फसल है और गलेथ में काट ली जाए तो ना दाना मिलेगा न सही भूस मिलेगा ऐस यही बीश वर्शी के वस्था तक ब्रह्म posth कर दिया जाएं तो वो ग्रहस्थ की योग में नहीं रह सकता राष्क्याइश्ण के किया बात है हमारे राष्ट्र परविशивается कर रहेए कि हमारे सीर को स्वस्थ रहना है तरू कीर बद्धि कirst तेर शरीर की चर्वी बढ़ा लें लेकिन तो ना काम पर विजय प्रात्र कर सकता है ना क्रोध पर ना लोब पर ना मोह पर ना हिंसा पर फिर क्या फिर क्या जीवन तो इसलिए हमारा बार बार हरदे में सबसे प्रार्थन है जिस संत भगवान भी आते हैं यह देखो इस समय आपशक्ता विचार सुद्ध करने की है अहार सुद्ध करने की है आचरन सुद्ध करने की है हमारे देश ने चरित्र की पूजा की है रावन किसी बात में कम नहीं था आज भी कोई सीव अगर अभिशेख होता है तो टांडो इस्तोत रुशी का गाया जाता जटा अट रहीन हो गया तो अपने देश्वासियों राक्षस कह दिया उसको चरित्र आज हम चरित्र पर ध्यानी नहीं दे रहें चरित्र वेचना मतलब कोई समझ में नहीं आ रहा है छुटे-छुटे बच्चे चरित्र हीन हो रहे हमारा राष्ट संकट में पढ़ जाएगा अगर हमार यही प्रार्थना है कि हमारे नई पीड़ी को सुधार जाए उनकी मानशिक्ता उनका बौधिक इस तर सुधरे क्योंकि भगवान ने हमें सेवा के लिए भेजा है सबको चाहे जितना एकांत गुफा में भजन करें उसकी भजन की सिद्धी समाच सुधार में लगेगी अगर समाच सुधार में नहीं हुई तो खास बात नहीं हुई अपना उद्धार कर लेना कोई खास बात नहीं है खास बात है अपने जीवन को सत्य और तप में तपा करके समा को प्रदान कर देना वीविद प्रकार से हमारे समाज को सुख पहुंचे इसी में भगवान विराजमान है बहु नाम जन्म नावंते ग्यान वान माम प्रपद्यते वास्देवा स्वरम इत्सा मात्म सुदुर्लभा भगवान के ते बहुत जन्मों की आराधना के बाद ऐसा बिवेक जागरत होता है ऐसा ज्यान प्राप्त होता है कि सवके हर्दय मंदिर पर भगवान वास्देव वीराजमान है अर यहे अगर लक्ष बन गया तो संसार की शेवा करते हुए वो भगवान देह नहीं हो प्यारे तुम आविनासी के बच्चा हो जो चाहो कर सकते हो पर तुम्हारी चाह गलत दिशा को चली गई वेशन छोड़ो बेविचार छोड़ो तो हमारी राष्ट सेवा में लगो समाज सेवा में बुड़े-बुड़े माता पिता को जवान बच्चे निकाल द या हमारे बेटे सेवा नहीं करते तो लगता है हमारे सास्त्र तक पहुंचना तो बढ़ रही कठिन बात है यह मनुष्ची की मनुष्चता को भी छोड़ते चले जा रहे नहीं चले जा रहे अब जैसे और लोग बहुत से बचने से हम आपको यह दे देंगे हम आपको यह उसे होगा क्या जो आप देना चाहते हो बहुतों के पास है इनकी बुद्धी सुधारों इनको धर्म का ग्यान करवा हो इनको राष्ट प्रियता सिखाओ कि राष्ट के लिए कैसे प्रांट समर्पित किये जाते हैं अगर यह नहीं हुया तो सुक्स विधाओं में फिर भो प्रवाइक करते हैं राष्टरी और विक्चिव चाहँ चाहें चीनता यह होती कि हम लोग करते चले जा रहे हैं आपयों प्रयास तो हंको करेंगे निरास्ट हंक अभी होंगे नहीं क्योंकि जीना इसी के लिए मरना तो इसे साथ मरना है प्रतु क्या होगा ऐसी चिनता मन म इसका उत्तर सीधा यह है कि क्या हम स्रीकृष्ण पर भरोशा नहीं करते हैं हमें जो खास बात पकड़नी है क्या हम सच्चिदानन त्रिकालग शर्वग्य जगत गुरु भगवान स्रीकृष्ण के भरोशे में भी कमी है क्या अगर भरोशा द्रड है तो वही होगा जिसे कहा जाता परम मंगल में परम मंगल होगा कदम पीछे नहीं हम अध्यात्म बलको जानते हैं हम अपने शुरूप को जानते हैं इसलिए हमको यह नहीं डरना कि होगा क्या तीन प्रकार की लेला हैं भगवान की हो रह सक्षाइब जिस समय जैसा आदेस हो गाम उनके दास्थ वैसी करेंगे क्या होगा अब वही होगा जो मंगल रचा होगा स्रीक्रश्ण आप संसय तो करना रही है जैसे आप अपने लोगों को तैयार किया है स्रीक्रश्ण ने ऐसे ही आपके इन्हीं में से तैयार हो झाएगा जो बहुत जोर का समालेगा है आपको चिंता नहीं करना आगे क्या होला है हां मुकम करूति वाचालम पंगुम लंग हैते गिरिम यत्रपातम हम बंदे परमानंद माधुम हमारे साथ स्री क्रश्ण है अब वह होगा जो परमंगल होगा बस निरासा हतास उदास यह हमारे मिली दाड़ता रहोंगा जब तक सरीर में स्वास है और जब सरीर छूटेगा तो जो मेरा स्वरूप है उसी को प्राप्ट होगे मुझे कोई नहीं और हमारा तिरंगा हमारा राष्ट हमारा भगवान है आप तप के द्वारा भजन के द्वारा लाखों की बुद्धी को चूक मत होने दो और राष्ट के सेवा कर यह राष्ट सेवा के लिए प्रांस नमर्पित यह राष्ट सेवी हैं पर यह जितेंद्री होकर ब्यविचारी होकर नहीं यह भोगी होकर नहीं योगी होकर के अब संकल्प बना सर्वे भवंत सुखिना सर्वे संत निरामया सर्व भद्रान पस्यंत मा कस्षि दुख भाग भवेठ आचरण से संकल्प से और वानि से तीनों से हमें राश्ट सिवा करने समाथ सिवा करने और हम निरंतर यहीं चाहेंगे कि आप जिसे सत्मार्ग में पेरिथ करने वाले स्वास्त रहे भगदान सदे उरक्षा करें और आप प्रशाद लाओ और माला प्रशाद लाओ प्यारी जू का प्रशादी वस्तर आप इसे धारण करें जी यह श्री लाडली जू महाराज का है एक माला पहना जू कि अचिए भौत अननन्ट वान, वादल स्वन प्रशाद लाँ वालव व्ल्या, दुरुष् टीवी जो है और साबू थेर्टॉ गड़ू